हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः इस न्यू वीडियो में, जो कि क्वेश्चन पेपर की ANSWER KEY है और D.Ed special education hearing impairment first semester का एग्ज़ाम था, जो कि पेपर था LANGUAGE AND COMMUNICATION 2020-22 regular batch and 18-20 और 19-21 का सप्लीमेंट्री बैच था। आज 9 फरवरी 2022 को एग्ज़ाम हुआ है, दो घंटे का एग्ज़ाम था। चलिए देखते हैं आखिर कौन-कौन से इसमें आंसर सही हैं। ऑब्जेक्टिव जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं सबसे पहले हम उन्हें देखते हैं, जिनमें सबसे पहला है कि in communication dot dot send the message, यानी कि संप्रेषण में जो संदेश होता है, मैसेज होता है, कौन भेजता है। तो सीधी सी बात है, कौन भेजेगा? सेंडर भेजेगा, इसलिए option C is the correct answer. दूसरा देखिए, the final step in the communication process is, सीधी सी बात है फीडबैक आ जाएगा तो फाइनल हो जाएगा, क्योंकि इनकोडिंग करता है कोई तो डिकोडिंग होता है, सबसे पहले इनिशियल इनिशिएटिंग होता है शुरुआती, तो फीडबैक लास्ट है इस ऑप्शन, चार ऑप्शंस में से, इसलिए option A is the correct answer. अभी तीसरा देखिए, email is the dot dot mode of communication. देखिए ईमेल भी एक लिंग्विस्टिक है, भाषाई है, वो बात अलग है कि ओरल नहीं है, शाब्दिक नहीं है, लेकिन है तो भाषाई, किसी भाषा के माध्यम से ही मेल करते हैं। और ये non linguistic, semi linguistic, semi और नॉन लिंग्विस्टिक, ये सब ऑप्शन ठीक नहीं है, इसलिए थ्री का option B is the correct answer. अब देखिए चौथा देखिए, कहता है dot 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 is not a function of language, भाषा का कार्य नहीं है। तो इसमें से ह्यूरिस्टिक है, रेगुलेटरी है, इंटरेक्शनल भी है, वोकेशनल नहीं है, it's not a function of, तो इसलिए option D is the correct answer. पांचवा देखिए, the latest trend in developing oral skill in early identification children with hearing impairment. जो पांचवा है लेटेस्ट ट्रेंड क्या है, ये हमारा जो ऑडिटरी वर्बल थेरेपी है, जिसको ए बी टी बोलते हैं या ए वी ए बोलते हैं इसको हम, तो इसलिए हमारा option A is the correct answer. Six देखिए, dot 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 is the goal of auditory verbal therapy in young children. तो ये सभी है, कॉग्निशन भी है, लैंग्वेज भी डेवलप करना है, लिसनिंग भी है। ऑडिटरी वर्बल थेरेपी में भाषा का भी विकास होता है, सुनने का तो होता ही होता है, इसीलिए सभी हो जाएगा।
सातवां देखिए, कहता है कि the oral method of teaching is the deaf is, मतलब जो, अ, मौखिक विधि है वो किसके माध्यम से, अ, टीच किया जाता है डेफ बच्चों को, तो ये ओरलिज्म के माध्यम से, यानी कि, अ, जो मौखिक वाद होता है। आठवां देखिए कि the score obtained through a standardised language assessment tools in, अगर, अ, आपका भाषा जो आकलन के टूल्स है और वो मानकीकृत है और उससे प्राप्त कोई स्कोर है तो वो कैसा होगा, सीधी सी बात है वो वैलिड भी होगा और रिलायबल भी होगा, क्योंकि वो स्टैंडर्डाइज्ड टूल्स है। और आप जानते हैं कि कोई भी मानकीकृत जो टूल्स होता है वो जिसके लिए बनाया जाता है वो दोनों देता है, वैलिड भी होता है और रिलायबल भी होता है। इसके अलावा नौवां देखिए, in guided reading children required to support the, देखो जो गाइडेड मतलब गाइड करना होता है किसको, स्टूडेंट्स को, तो सीधी सी बात है सब्जेक्ट टीचर भी करता है, class टीचर भी करता है, दोनों पढ़ाते हैं, दोनों class लेने जाते होंगे, इसलिए option C is the correct answer, both A and B. इसके अलावा दसवां देखिए, फुल फॉर्म पूछा है, full form of L P T is linguistic profile test, इसलिए A is the correct answer. ठीक है, अब देखिए ट्रू फॉल्स है, ट्रू फॉल्स को हम देखते हैं कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है। इनमें जो सबसे पहला है, cued speech is hardly followed in, uh, India for communication, संप्रेषण के लिए मतलब, uh, कम प्रयोग की जाती है, कम यूज में लाई जाती है ये जो क्यूड स्पीच है, तो ये, अ, बिल्कुल सही बात है, इतना ज़्यादा नहीं, ये फॉरेन कंट्री में ज़्यादा यूज की जाती है, यहाँ बहुत कम, इसलिए सही है। दूसरा देखिए, language development is dependent upon the type of family, बिल्कुल डिपेंड करता है। आप सोचिए अगर आप, अ, अ, जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो बहुत सारे लोग होते हैं, तो बहुत सारे लोगों को सुनने को मौका मिलता है। लेकिन जो न्यूक्लियर फैमिली होता है, न्यूक्लियर फैमिली में क्या होता है, न्यूक्लियर फैमिली में, अ, दो ही लोग होते हैं, पता चले कि मम्मी पापा, अ, सब चले गए जॉब में या मम्मी चली गई, तो एक से ही उतनी ज़्यादा लैंग्वेज नहीं होती है। तो ये मतलब डिपेंड करता है, अगर जो किस टाइप्स का फैमिली है तो लैंग्वेज डेवलपमेंट डिपेंड तो करता है, इसलिए सही है। तीसरा देखिए, educational bilingualism is banned in special school, जो तीसरा है हमारा वो गलत है। क्यों? अरे भैया क्यों बैंड होगा एजुकेशनल बाइलिंगुअलिज्म? डेफ बच्चा जाएगा पढ़ने तो उसको, क्योंकि एजुकेशनल बाइलिंगुअलिज्म तो कहता है दोनों को मानता है ना, जिससे आप बेटर मान सको, चाहे साइंस से सीखो चाहे ओरल से। चौथा देखो, deaf children with sign language competency can pursue inclusive education.
ये क्या है, चौथा जो है हमारा सही है। क्यों? क्योंकि डेफ चिल्ड्रन है जो साइन लैंग्वेज अगर उसके पास कॉम्पिटेंसी है तो इंक्लूसिव एजुकेशन पढ़ सकता है बिल्कुल, इसलिए हमारा चौथा सही है। पांचवा देखिए, A S L and B S L have several, uh, commonalities हैं, यानी कि, uh, कुछ समानताएँ हैं, तो ऐसा नहीं है बिल्कुल, क्योंकि ये गलत है। दरअसल जो ए एस एल है और बी एस एल है, दोनों का सिस्टम ही पूरा सब कुछ अलग है, बिल्कुल भी, अ, अ, सेम नहीं है। इसके अलावा, अ, फिल इन द ब्लैंक्स देखते हैं किसमें क्या भरा जाएगा। आई होप ये आप कर ही लिए होंगे। पहला है कि if an individual explores new knowledge through language then that language meet the function. अगर कोई, अ, नए ज्ञान को, अ, नॉलेज थ्रू लैंग्वेज, अगर लैंग्वेज के माध्यम से नए नॉलेज को व्यक्तिगत रूप से आप एक्सप्लोर कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं, तो, अ, किस भाषा से मीट करते हो, क्या कार्य होगा इसका? तो देखिए इसका Communication भी हो सकता है, या हो सकता है कि आप, अ, सृजनात्मक आपने कार्य किया है, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि क्वेश्चन पेपर जिसने बनाया है, क्योंकि इसके एक आंसर एग्जैक्ट होना बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो इसमें, अ, क्रिएटिविटी, अ, फंक्शन भी हो सकता है, या फिर Communication भी हो सकता है, या खुद की पहचान उससे बनेगी, ये भी हो सकता है। ये भी एक कार्य है कि खुद की पहचान बनाने के लिए भी हम भाषा का प्रयोग कर सकते हैं। अगर अच्छे से कुछ इनोवेशन करते हैं तो अपने आप बन जाएगा। इसके अलावा दूसरा देखिए, in dot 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 language each and every word in sign, यानी कि सीधी सी बात है जो मतलब कौन सी लैंग्वेज है, तो ये है साइन लैंग्वेज, साइन लैंग्वेज, ठीक है, ये साइन लैंग्वेज हो, दूसरे का साइन लैंग्वेज जो है, साइन लैंग्वेज में ही ईच एंड एवरी वर्ड का साइन होता है। तीसरा देखिए, in teacher made test dot dot is developed prior to setting questions. Question setting से पहले वो क्या करता है, टीचर मेड टेस्ट अगर कोई टीचर बनाता है तो सीधी सी बात है ब्लू प्रिंट बनाता है, B L U E blue print, okay. Blue print एक ऐसा खाका होता है, आ, ये जो खाका है, ये खाका हमें पूरा, अ, नियम कानून हो जाते हैं, कितने क्वेश्चन ठीक होंगे, कितने नहीं ठीक होंगे, अ, कितने, कितने नंबर के होंगे, नॉलेज लेवल के कितने होंगे, अंडरस्टैंडिंग लेवल कितने होंगे, सारा चीज़ उसमें दर्शाया जाता है। इसके अलावा चौथा देखिए, चौथा है in dot dot the language has no written form of its own. सीधी सी बात है, ये भी साइन लैंग्वेज सही होगा।
ठीक है, इसका साइन लैंग्वेज सही होगा। क्यों? क्योंकि साइन लैंग्वेज में कोई रिटर्न फॉर्मेट थोड़ी होता है भाई। ये तो हम, ये तो देखते हैं हम आप वीडियो फॉर्म में, इमेज के फॉर्म में, इस फॉर्म में हो सकता है साइन। साइन को रिटर्न में कैसे करेंगे? तो रिटर्न फॉर्म इसका आउन मतलब नहीं है इस तरीके का। इसके अलावा पांचवा देखिए, कहता है कि the term deep structure and surface structure was introduced by. जो आप सरफेस स्ट्रक्चर और डीप स्ट्रक्चर भाषा की देखते हैं, ये तो नॉम चॉम्स्की ने दिया है। Noam Chomsky, Noam Chomsky, I hope आप करके आए होंगे। तो ये नॉम चॉम्स्की महोदय ने दिया है, इसलिए पाँच हो गए। बाकी आप अगर पुराने वीडियो देख लेते जो एक एक नंबर या जो मैंने बनाया हुआ है कि संभावित प्रश्न आ सकते हैं, तो देखिए ये आया हुआ है prerequisite for language developing language, ये बार बार पूछता है। और ख़ास करके ये जो दूसरा क्वेश्चन है ओरलिज्म, एजुकेशनल बाइलिंगुअलिज्म या टोटल कमी, इन तीनों में से कोई ना कोई तो पूछता ही पूछता है। इसके अलावा लिमिटेशंस भी पूछ लिया टीचर मेड लैंग्वेज टेस्ट का, स्ट्रेटजीज भी अचीविंग लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी कैसे करेंगे, रणनीति, major milestone of language development in hearing children, जो सुनने वाले बच्चे होते हैं कि एक साल में, छः महीने में जब जन्म लिया, दो साल में, तीन साल में कितना कितना लैंग्वेज, कितना कितने वर्ड्स डेवलप हो जाते हैं, ये तो पूछता ही है। प्रोसेस ऑफ Communication, कैसे किस तरीके से लैंग्वेज होता है, क्या क्या माध्यम होते हैं, कौन कौन से तत्व होते हैं, ये पूरा प्रोसेस बताना है, किस तरीके से सेंडर एक आपने लिख ही दिया होगा। स्कोप ऑफ Communication, जो पर्सनल, सोशल और इंटरनेशनल जो भी। इसके अलावा आठवां है challenges in developing language skill in deaf, बिल्कुल चैलेंजेस होता है, तो ये आपने किया ही होगा, आई होप आप करके आए होंगे। तो थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।